नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabar box. क्या सच में केवल मोदी जी राजनीतिक हिंदू हैं? क्यों बीजेपी लोगों को डरा धमका रही है? क्या अब देश में नकली shankaracharya खड़े हो जाएंगे? क्या मोदी को गो सेवक से हार का इतना डर सता रहा है कि वो उनके नामांकन रद्द करवाने में लगे हुए हैं? क्या सच में 10 साल में सरकार ने केवल गायों को कटवाने का कार्य किया है? और क्या अब मोदी मठों को उजाड़ने की तैयारी कर रहे हैं? आखिर ऐसा क्या हो गया कि मोदी से इस बार देश के shankaracharya भी नाराज हो गए हैं? अब आप भी हमारा एपिसोड दिन भर की आवाज रोजाना देख सकते हैं हमारे Khabar box के यूट्यूब और फेसबुक चैनल पर, जिसमें आपको मिलेगा सरकार की पोल पट्टी खोल देने वाली खबरों का विश्लेषण और मोदी के चेहरे पर से हम सच्चे हिंदुत्व का नकाब तो उठा ही देंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, लोकसभा चुनाव के पांचवें चरण का मतदान आने वाले 20 मई को होना है और अब तक चार चरणों की वोटिंग हो चुकी है। 20 मई के बाद मात्र दो चरण शेष रह जाएंगे। आने वाली एक जून तक ये चुनाव का सिलसिला पूरी तरह से खत्म हो जाएगा और उसके बाद आएगा वो दिन जिसका देश के साथ-साथ विदेशों में भी इंतजार है। दरअसल हम बात कर रहे हैं 4 जून की। 4 जून को चुनाव के नतीजे सामने आ जाएंगे और ये तय हो जाएगा कि अगले पांच साल देश की सत्ता में कौन राज करेगा। क्या बीजेपी मोदी की सरकार वापस ला पाएगी या इंडिया अलायंस मोदी से ये तख्त छीन लेता है? इन सभी सवालों पर 4 जून को पूर्ण विराम लग जाएगा। लेकिन दोस्तों, अभी तो सवालों का दौर पूरे देश में चल रहा है। सभी राजनीतिक पार्टियां अपनी सरकार बनाने का दावा कर रही हैं। जब बात दावे की आई तो इस काम में सबसे आगे है PM modi और उनकी पार्टी बीजेपी। जब चुनाव की घोषणा हुई तो बीजेपी ने दावा करते हुए नारा दिया 4 जून को 400 पार। और कुछ जानकार कह रहे थे कि एनडीए देश में फिर से सत्ता बनाएगा, मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे। लेकिन पहले, दूसरे और तीसरे, चौथे चरण की वोटिंग के बाद हवा का रुख पूरी तरह से बदल गया है। जो जानकार ये कह रहे थे कि एनडीए देश में फिर से सत्ता बनाएगा, मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे, वो जानकार देखते ही देखते कुछ और ही भाषा बोलने लगे हैं। इन जानकारों की भाषा बदलने का मतलब साफ है दोस्तों कि बीजेपी अब कुछ दिनों की मेहमान रह गई है। फिर भी दोस्तों ये माना जा रहा है कि जानकारों का क्या है, वो तो रातों रात बदल जाते हैं। लेकिन दोस्तों अब पांचवें चरण के मतदान से पहले जो स्थितियां निकल कर सामने आ रही हैं वो जरूर बीजेपी के लिए परेशान कर देने वाली हैं। अगर बचे हुए तीन चरणों में इन स्थितियों में सुधार नहीं हुआ तो बीजेपी के हाथ से बाजी निकलना तय है। फिर पूरे पांच साल मिलेंगे बीजेपी और मोदी को अपनी गलतियां सुधारने के लिए। दरअसल दोस्तों, चौथे चरण के मतदान के बाद तो कुछ जानकार कह रहे थे कि कुछ राजनीतिक विशेषज्ञ कह रहे हैं कि मोदी जी का यह चुनाव फंसता हुआ दिखाई दे रहा है। वहां तक तो बात ठीक थी, लेकिन अब मोदी के विरोध में देश के shankaracharya उतर आए हैं, जो मोदी और बीजेपी के लिए बड़ी मुसीबत बन गए हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं जगत गुरु shankaracharya स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती जी की। उन्होंने पत्रकारों से बातचीत करते हुए केंद्र की मोदी सरकार को खूब खरी खोटी सुनाई। shankaracharya जी ने कहा कि देश में डर का माहौल है, हमारा सरकार से मोह भंग हो गया है। इतना ही नहीं, उन्होंने आरोप लगाया कि वाराणसी जहां से मोदी जी चुनाव मैदान में हैं, वहां से गो सेवक आंध्र प्रदेश के पुलिसती के शिव कुमार ने सबसे पहले नामांकन दाखिल किया है। वो गोमाता गठबंधन में शामिल हैं और उनके अधिकृत प्रत्याशी हैं। shankaracharya जी ने आरोप लगाया कि वाराणसी में मेयर जब उनके प्रस्तावकों को डराकर उन पर चुनावी मैदान में हटने का दबाव डाल रहे हैं। भाजपा का प्रयास प्रस्तावकों को हटाकर गो सेवक शिव कुमार का नामांकन खारिज करने का है। दोस्तों, shankaracharya ने कहा है कि उन्हें खूब धमकियां मिल रही हैं, उन्हें बोलने से रोका जा रहा है, मारने की बात कही जा रही है, मठ उजाड़ने, नकली shankaracharya खड़े करने की बात की जा रही है, लेकिन वो किसी भी कीमत पर देश में गो माता की रक्षा के कार्यों से पीछे हटने वाले नहीं हैं। दोस्तों, shankaracharya का एक ही मकसद है, वे केवल गो हत्या का कानून चाहते हैं, राजनीति से उनका कोई सरोकार नहीं है। वे चाहते हैं कि उनके अनुयायियों के माथे पर लग रहा गो हत्या का पाप हटे। इसका कारण है कि उनके वोट से सरकार बनती है और फिर वही सरकार गायों को कटवाने का कार्य करती है। shankaracharya ने मोदी जी को चुनौती देते हुए कहा कि देश में सच्चे हिंदुत्व की जरूरत है, ना कि राजनीतिक हिंदुत्व की। 10 साल सरकार में रहकर भी गायों को कटने से रोकने का कानून नहीं बना पाई, वो राजनीतिक हिंदू हैं। उन्होंने कहा कि सच बोलने वालों का विरोध होता है, हमें भी लाखों लोगों ने गालियां दी। दोस्तों, shankaracharya का एक वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रहा है, जिसमें वो मोदी सरकार को खरी खोटी सुना रही हैं। एक बार वो भी आप देख लीजिए।
क्या वाकई में इस तरह का डर का माहौल देश में मौजूदा सरकार के समय है?
रात को दो बजे किसी का घर खटखटाया खटखटाया जाता है। जब वो दरवाजा खोलता है नींद से उठ करके, आधी नींद में, उसके घर के परिवार के लोग हैं, माताएं हैं, बहनें हैं, बच्चे हैं, तब मेयर घुसता है शहर का, और मेयर घुस करके कहता है कि तुम प्रस्तावक बने हो मत बनो, तुम कह दो, चल करके बयान दे दो कि तुमसे जबरदस्ती करवाई गई। डर नहीं है?
तो कहाँ की? अच्छा।
वाराणसी में हम लोग गाय का मुद्दा उठाकर कि गाय के लिए क्यों नहीं किया गया, इसलिए गाय का प्रत्याशी खड़ा किया जाए, तो गाय का प्रत्याशी खड़ा हो रहा है। अब उसके प्रस्तावक के घर में रात को दो बजे मेयर घुस जा रहा है।
हम्म।
हमको कम धमकियां मिली? हमने कभी नहीं कहा, लेकिन हमको धमकाया जाता है, हमको डराया जाता है, हमारे लोगों को डराया जाता है कि हम इनके पास मत बैठो, नहीं तो तुमको जेल में डाल दिया। जेल में डाल दिया गया हमारे साथ उठने बैठने वाले लोगों को। हम ऐसे थोड़े अकेले चलते हैं, हम क्यों भीड़ इकट्ठा नहीं करते हैं?
तो देखा दोस्तों, कैसे खुलेआम मीडिया के सामने shankaracharya जी ये कह रहे हैं कि उन्हें धमकियां मिल रही हैं, डराया जा रहा है, उनके साथ बैठने वालों को जेल में डाल दिया गया है। दोस्तों, आपको बता दें कि ये वो ही जगत गुरु shankaracharya स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती हैं जिन्होंने आरोप लगाया कि अयोध्या में rammandir की प्राण प्रतिष्ठा नहीं हुई है, बल्कि एक इवेंट हुआ है। शास्त्रों का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि जब हिंदू मंदिर का निर्माण पूरा नहीं हो जाता तब तक भगवान की प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो सकती है। अयोध्या में rammandir का निर्माण पूरा होने पर ही प्राण प्रतिष्ठा कराई जाएगी। अभी तो केवल इवेंट हुआ है और अब बीच चुनाव एक बार फिर वो मोदी सरकार के सामने खड़े हो गए हैं, जो मोदी शाह के लिए पूरी तरह से सरदर्द बन गए हैं। बीच चुनाव shankaracharya जी का इस तरह से मोदी के खिलाफ खड़ा हो जाना इस बात का संकेत देता है कि मोदी से इस बार ये तबका भी पूरी तरह से नाराज है, जिसका खामियाजा मोदी और बीजेपी को इस चुनाव में चुकाना ही होगा। दोस्तों, shankaracharya जी के तेवर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं और आज की सबसे बड़ी खबर देखने के लिए इस वीडियो पर क्लिक करें। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा।